हे दोस्तों, अगर आप एक cyber cafe शुरू करने जा रहे हैं तो बहुत सारा चीज़ की ज़रूरत होती है। तो क्या क्या चीज़ की ज़रूरत होती है वो तो हमने फर्स्ट वीडियो में बोल दिया था। तो अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो इधर आप देखिए आई बटन पे लिंक आ रहा है, इसको क्लिक करके आप देख सकते हो। तो इस पार्ट टू पे हम क्या क्या देखेंगे, हम कुछ चीज़ देखेंगे जो बहुत ही एसेंशियल होता है। तो जो होता है A P S I D हम कैसे लेंगे, I R C T C I D और बहुत सारा चीज़ लाइक हम पैसे अगर उठाए कोई कस्टमर तो उसका हम चार्ज कितना लेंगे, लेमिनेशन मशीन हम कौन सा लेंगे और लेमिनेशन का चार्ज कैसे लेंगे, बहुत सारा चीज़ के हम डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखना एकदम फुल डिटेल्स पाने के लिए। तो फास्ट आते हैं A P S I D. A P S I D क्या करता है, मतलब ए पी एस मतलब आधार एनेबल्ड पेमेंट सिस्टम। अगर आप कस्टमर का बैलेंस विड्रॉल करना चाहते हो बैंक से तो आप A P S I D का आपका ज़रूरत होगा। तो A P S I D बहुत सारा कंपनी का होता है, लाइक स्पाइस मनी है, पेटीएम है, सी एस सी है, तो बहुत सारा इधर है, पे नियर बाई भी है, बहुत सारा पॉपुलर ब्रांड्स है। तो मैं जब स्टार्ट किया था मेरा cyber cafe तो मैं क्या यूज़ करता था, स्पाइस मनी यूज़ करता था, क्योंकि तब फ्री में मुझे आईडी मिल रहा था और अभी भी शायद फ्री में आईडी दे रहा है स्पाइस मनी। तो स्पाइस मनी एक बिगिनर के लिए बहुत ही अच्छा है। इधर आपको बहुत सारा चीज़ देखने को मिलेगा। बाय the way ये कोई स्पॉन्सर वीडियो नहीं है, मैं यूज़ कर रहा था इसलिए आप लोगों को बोल रहा हूँ। स्पाइस मनी पे आपको क्या क्या देखने को मिलेगा, आप कस्टमर का बैलेंस विड्रॉल कर सकते हो बैंक से फिंगरप्रिंट के मदद से, और एटीएम फैसिलिटी भी है। अगर आप एटीएम कार्ड से भी पैसा विड्रॉल करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। और डीएमटी है, मतलब अगर आप पैसा ट्रांसफ़र करना चाहते हो वो भी इधर अवेलेबल है। तो अगर आप आईआरसीटीसी का भी टिकट बुक करना चाहते हो तो स्पाइस मनी से इधर आपको देखने को मिलता है। आईआरसीटीसी जो ट्रैवल यूनियन का जो आईडी होता है वो आपको मिलेगा इधर। और भी है, लाइक आप प्लेन का भी टिकट कर सकते हो और जीरो बैलेंस का एक्सिस बैंक का अकाउंट भी खोल सकते हो। बहुत सारा इधर ऑप्शन है स्पाइस मनी में। तो मैं अभी मतलब ढाई साल से मैं cyber cafe चला रहा हूँ। अभी मेरे पास तो सीएससी भी है, पेटीएम है, स्पाइस मनी भी है। तो स्पाइस मनी से मैं क्या क्या यूज़ करता हूँ, स्पाइस मनी से अभी मैं यूज़ करता हूँ एईपीएस सिस्टम। और एईपीएस मतलब ज़्यादा नहीं करता क्योंकि एईपीएस में इधर कमीशन थोड़ा कम है पेटीएम और सीएससी से, तो एईपीएस में कम करता हूँ। लेकिन लेकिन मैं इधर एटीएम मतलब इधर देखिए मेरा एक मशीन है स्पाइस मनी का, ये देखिए इधर स्पाइस मनी का एक मशीन है मिनी मैजिक। इसमें मैं एटीएम कार्ड से पैसा विड्रॉल करता हूँ कस्टमर का, तो इधर मैं चार्ज करता हूँ। अगर मैं आ, कोई भी मतलब प्लेटफॉर्म से अगर पैसा निकाल रहा हूँ, मतलब अगर आप फिंगरप्रिंट डिवाइस से पैसा विड्रॉल कर रहे हो, अगर कस्टमर ने मुझे फ़ोन पे पे पैसा दिया और अगर मैं एटीएम पे भी पैसा विड्रॉल करता हूँ तो एक चार्ट है अभी आपके स्क्रीन पे आ रहा है, ये चार्ट के हिसाब से मैं इधर पैसा लेता हूँ, मतलब अभी देख पा रहे हो स्क्रीन पे। अब अगर आप आईआरसीटीसी का एजेंट लेना चाहते हो तो स्पाइस मनी से आप अप्लाई कर सकते हो, बहुत ही जल्दी इधर आपको अप्रूवल मिल जाता है। तो इधर कुछ बात आपको ध्यान में रखने की ज़रूरत है, वो क्या बात है कि अगर आप ऐसे मनी का कुछ ट्रांसफ़र वगैरह कर रहे हो, कैश में दे रहे हो कस्टमर को पैसा विड्रॉल करके, तो इधर कुछ चीज़ की आपका रेगुलेशंस है। अगर आप ईयर में टेन लैक्स अगर आप कैश विड्रॉल करते हो एटीएम से या फिर बैंक से तो इधर आपको मतलब लिमिट मिलता है 10 लाख का। अगर आपका सेविंग्स अकाउंट है तो 10 लाख का लिमिट मिलता है, लेकिन अगर आपका करंट अकाउंट है तो इधर आपको 20 लाख का लिमिट मिलता है। कितना भी बैंक हो, मतलब एक ही पैन कार्ड से तो आपका ऐड है, तो 20 लाख तक इधर आपका लिमिट है। तो 20 लाख से ऊपर आप अगर एक ईयर में कैश विड्रॉल करोगे तो इधर आपको टीडीएस देना पड़ सकता है, मतलब आपके अकाउंट से टीडीएस कट जाएगा। तो ये आपको ज़रूर ध्यान में रखना है। तो इसके लिए आप क्या कर सकते हो, आप हर साल एक आईटीआर फाइल कीजिए अपने पैन कार्ड पे। तो आईटीआर फिल करने से क्या होगा, आपका लिमिट जो होता है वो बढ़ जाएगा, ठीक है। तो इधर आपको हर साल आईटीआर फिल करना है अगर आप एक cyber cafe चला रहे हो और अगर आप कैश डीलिंग्स कर रहे हो, ठीक है। तो नेक्स्ट आते हैं बायोमेट्रिक डिवाइस। अगर आप पैसा विड्रॉल करने जाओगे एईपीएस के माध्यम से तो इधर तो आपको फिंगरप्रिंट डिवाइस की ज़रूरत पड़ेगी। तो फिंगरप्रिंट डिवाइस का इधर बहुत सारे चॉइसेस है, लाइक मंत्रा है, मॉर्फो है, स्टारटेक है। तो मैं आपको बोलूँगा आप मंत्रा या मॉर्फो के साइड पे जाइए, लेकिन मंत्रा भी मैं नहीं सजेस्ट करूँगा क्योंकि ये बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है और इसका फेक मॉडल बहुत सारा मार्केट पे अवेलेबल है। मैं पहले मंत्रा डिवाइस ही लिया था, अमेजोन से मैं खरीदा था मंत्रा डिवाइस, वो फेक निकला, ठीक है। कुछ दिन बाद उसका आईडी सर्विस खत्म हो गया और अगर मैं आईडी सर्विस रिन्यू करने जा रहा हूँ तो उसका जो सीरियल नंबर है वो गलत बता रहा है, ठीक है। तो अगर आप मंत्रा डिवाइस ले रहे हो तो आप किसी ट्रस्टेड जगह से खरीदिए और एकदम ओरिजिनल जेन्युइन खरीदिए, ठीक है। तो नेक्स्ट आते हैं मॉर्फो पे। मॉर्फो में अभी तक यूज़ कर रहा हूँ, जो मॉर्फो में डिवाइस में करीब करीब दो साल हो गया मैं मॉर्फो लिया था, ठीक है। तो तीन महीने बाद ही तो मेरा मंत्रा ख़राब हो गया था, उसके बाद मैंने एक मॉर्फो का डिवाइस लिया था। इसका प्राइस बहुत ही ज़्यादा है। तो इधर मॉर्फो अगर मुझे मिल रहा है 2200 में, तो उधर मुझे मॉर्फो मिल रहा है 4000, मतलब 4000 रुपये में इधर मेरे इधर मॉर्फो आ रहा है। तो मॉर्फो बहुत ही ज़्यादा महंगा है, लेकिन मॉर्फो बहुत जल्दी ख़राब नहीं होता है और इसका जो बायोमेट्रिक डिवाइस का जो ड्राइवर होता है वो बहुत ही मतलब इजीली इंस्टॉल हो जाता है और काम भी करता है। तो मॉर्फो में अभी तक मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आया, ठीक है। तो मैं सजेस्ट कर रहा हूँ मेरे ओपिनियन से मॉर्फो डिवाइस आप लीजिए, थोड़ा पैसा ज़्यादा लगेगा लेकिन मॉर्फो लीजिए। अब कुछ टिप्स मैं आप लोगों को देना चाहता हूँ। अगर आप मॉर्फो डिवाइस यूज़ कर रहे हो तो मॉर्फो का जो केबल है इस तरह आप बैंड करके एक सेलो टेप लगा दीजिए। तो ये अगर आपने ऐसे टेप लगा के काट दिया तो ये बहुत दिन तक चलेगा, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं होगी। तो अभी भी मेरा चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब नेक्स्ट आते हैं पासपोर्ट साइज फोटो। तो अगर आप एक cyber cafe चला रहे हो तो आपको तो पासपोर्ट साइज फोटो का मतलब कस्टमर बहुत ही ज़्यादा आएगा। तो पासपोर्ट साइज फोटो मैं कैसे तैयार करता हूँ इसका एक पूरा वीडियो मेरे चैनल पे पहले से ही है, तो डिस्क्रिप्शन पे लिंक है, आप वहाँ से इस वीडियो को देख सकते हैं और पासपोर्ट साइज फोटो कैसे बनाते हैं आप उधर से इसको देख सकते हैं। तो पासपोर्ट साइज फोटो बनाने के लिए मैं क्या पेज यूज़ करता हूँ, मैं यूज़ करता हूँ प्रिज्मोजीत का 250।
54 जीएसएम का एक फोटो पेपर आता है जो प्रीमियम ग्लॉसी पेपर है। ये मतलब कलर लॉक भी प्रोवाइड करता है और इस पर वाटर रेजिस्टेंस भी है, तो इसलिए मैं ये फोटो पेपर यूज़ करता हूँ। पेड प्रमोशन नहीं है, ठीक है। तो ये आप यूज़ कर सकते हो, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे रहा हूँ। लेकिन मैं आपको प्रेफर करूँगा आप ऑफलाइन से ही खरीदिए, क्योंकि ऑफलाइन पे इधर प्राइस बहुत ही ज़्यादा कम देखने को मिलता है, लेकिन ऑनलाइन पे इसका प्राइस लगभग डबल है। मैं इधर जो एक ए फोर पेपर, ए फोर जो पैकेट होता है टू फिफ्टी फोर जीएसएम का प्रिज्मोजीत का, वो मैं लेता हूँ दो सौ बीस रुपये का। लेकिन ऑनलाइन पे अभी दिखा रहा है इधर 320 या 420 ऐसा कुछ दिखा रहा था, ठीक है। तो अगर आप लेना चाहते हैं तो ऑफलाइन से लीजिए, मैं रिकमेंड कर रहा हूँ। और इस पासपोर्ट साइज फोटो खींचने के लिए मैं क्या लाइटिंग यूज़ करता हूँ, मैं यूज़ करता हूँ एक ही लाइट है जो 40 वाट का एक एलईडी में यूज़ करता हूँ। उसके ऊपर मैं एक कपड़ा को रैप कर दिया तो इसका जो लाइट होता है वो डिम हो जाता है थोड़ा, तो इसलिए मतलब एकदम शार्पनेस जो लाइट होता है वो नहीं आता, तो फोटो बहुत ही अच्छा आता है। अब नेक्स्ट आते हैं लेमिनेशन। तो मैं यूज़ करता हूँ लेमिनेशन में गॉबलर का 330 लेमिनेशन मशीन, जो, जो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दे रहा है। तो ये मुझे खरीदे हुए लगभग एक साल दो या तीन महीने हो गया, तो अभी भी ये मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं दे रहा है। और लेमिनेशन भी बहुत ही हाई क्वालिटी का होता है, मतलब अच्छा होता है, कोई बबल्स भी नहीं आता है। ये लेमिनेशन मशीन के लिए मैं क्या यूज़ करता हूँ, क्या पेपर मैं यूज़ करता हूँ, एक्सएलएम का पेपर यूज़ करता हूँ 125 माइक्रोन का। जो आईडी कार्ड साइज का है वो भी मैं 125 माइक्रोन का यूज़ करता हूँ, और जो ए फोर साइज का है वो भी मैं 125 माइक्रोन यूज़ करता हूँ। और भी बहुत सारा पेजेस का साइज है, आपको स्क्रीन पे अभी दिख रहा होगा, ऐसा ऐसा साइज में यूज़ करता हूँ। और कस्टमर आता है ऐसे ऐसे पेज का साइज लेके, तो आपको ये सभी साइज रखना है अपने शॉप पे, तो कस्टमर किसी भी पेज को ला सकता है, तो उस साइज का हिसाब से आपको लेमिनेशन करना है, ठीक है। तो नेक्स्ट आता है हमारा प्रिंट आउट एंड फोटोकॉपी। अगर आप प्रिंट आउट एंड फोटोकॉपी करेंगे तो आपको प्राइस भी सेट करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि अगर आपने रॉन्ग प्राइस ले लिया कस्टमर से तो वो नहीं आएगा। तो इसके हिसाब से मैं एक प्राइस का लिस्ट आपको दे रहा हूँ, तो आप प्रिंट आउट में कैसे प्राइस ले सकते हो कस्टमर से। फोटोकॉपी में तो मैं दो ही दो रुपये में सेट किया हूँ, तो वही एक ही प्राइस है। और प्रिंट आउट का लिस्ट अभी देख पा रहे हो स्क्रीन पे, तो ऐसा आपको प्राइस लेना है कस्टमर से, तो कस्टमर भी खुश है और आप भी खुश है, ठीक है। तो यही पे खत्म करते हैं आज का वीडियो। और इसका नेक्स्ट पार्ट भी आएगा। नेक्स्ट पार्ट में हम देखेंगे हम क्या कौन कौन सा फॉर्म फिलअप वगैरह करते हैं, फॉर्म फिलअप में हम कैसा चार्ज लेते हैं, और फॉर्म फिलअप में आपको क्या क्या ध्यान रखना है, और मतलब फोटो रिसाइज, सिग्नेचर रिसाइज, ये बहुत सारा चीज़ है जो आपको जानना होगा अगर आप cyber cafe नया बना रहे हैं तो। और नेक्स्ट वीडियो में हम ये भी देखेंगे कि हमको क्या क्या मशीन के साथ ज़रूरत है एक cyber cafe चलाने के लिए, और कस्टमर्स का नीड क्या क्या है, उस हिसाब से कौन कौन सा मशीन आपको लेना है। तो ये सब कुछ आपको नेक्स्ट वीडियो में देखने को मिलेगा। तो ये वीडियो में तो इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।